Hello students, welcome to Genius Mentors School. Science with concept series में आज का हमारा टॉपिक रहेगा बेसिक कंपोनेंट्स ऑफ सेल, यानी कि सेल के जो बेसिक कंपोनेंट्स हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे। तो जो बेसिक कंपोनेंट्स ऑफ सेल हैं उनमें तीन मेन हैं हमारे। पहला है cell membrane, also known as plasma membrane. Second है nucleus, also known as brain of cell, और थर्ड है साइटोप्लाज्म। तो सेल मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म बेसिक कंपोनेंट्स होते हैं किसी भी सेल के। सेल क्या है ये हम जो प्रीवियस हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था इसमें हमने सेल, सेल की डिस्कवरी और उसके कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस के बारे में जाना था। आज का जो हमारा टॉपिक है बेसिक कंपोनेंट्स, इसमें सेल मेम्ब्रेन क्या है, न्यूक्लियस क्या है, साइटोप्लाज्म क्या है, ये हम पढ़ेंगे। तो सेल मेम्ब्रेन को हम कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन किसी भी लिविंग सेल की आउटर कवरिंग को बोलते हैं, तो इसे हम बोलते हैं आउटर कवरिंग ऑफ सेल। ठीक है, तो आउटर कवरिंग ऑफ सेल होती है ये, और ये नेचर में होती है सिलेक्टिवली परमिएबल। सिलेक्टिवली परमिएबल होती है ये नेचर में। देखो, सिलेक्टिवली परमिएबल का मतलब ये है कि सिलेक्टिव चीजें ही सेल मेम्ब्रेन के अंदर जा सकती हैं, सेल मेम्ब्रेन के अंदर होकर सेल में जा सकती हैं, और सिलेक्टिव चीजें ही सेल से बाहर जा सकती हैं। ठीक है, ऐसा नहीं है कि कोई भी सेल के अंदर चला जाएगा या कोई भी सेल से बाहर आ जाएगा, नहीं। सिलेक्टिवली परमिएबल का मतलब ये है कि जो सेल है और सेल की आउटर कवरिंग को हमने सेल मेम्ब्रेन बोला, तो सेल के अंदर अगर कोई चीज अंदर जाए या सेल से कोई चीज बाहर जाए तो सेल मेम्ब्रेन के को क्रॉस करके तो जाना ही पड़ेगा। तो सेल मेम्ब्रेन सिलेक्टिव चीजों की ही एंट्री करवाती है सेल में और सिलेक्टिव चीजों की ही एग्जिट करवाती है सेल से। तो ये सिलेक्टिवली परमिएबल होती है, आउटर कवरिंग है, इस वजह से ये एक प्रोटेक्टिव फंक्शन भी परफॉर्म करती है। क्या करती है ये? प्रोटेक्टिव फंक्शन भी परफॉर्म करती है। उसके बाद सेल के अंदर होता है न्यूक्लियस, जो सेकंड बेसिक कंपोनेंट है। अंदर क्या होता है? न्यूक्लियस।
न्यूक्लियस क्या करता है? जैसा हमारी बॉडी में हमारा ब्रेन है, तो ब्रेन एक कोऑर्डिनेटर है, यानी कि it control the functions of every organ. हर एक ऑर्गन जो हमारी बॉडी में स्टमक है, लिवर है, किडनी है, हार्ट है, इस तरह के जो हमारी बॉडी के ऑर्गन है वो अपना काम सही से करते हैं या नहीं, अपना फंक्शन सही से परफॉर्म करते हैं या नहीं, इस चीज़ को कोऑर्डिनेट या इस चीज़ को रेगुलेट कौन करता है? हमारा ब्रेन करता है। और वही काम सेल का, कि सेल अपने सेल के कंपोनेंट जो अंदर और भी होते हैं वो अपना फंक्शन सही से परफॉर्म कर रहे हैं या नहीं, उस चीज़ को कंट्रोल करता है न्यूक्लियस। तो इसे बोला जाता है ब्रेन ऑफ सेल। ठीक है, इसे क्या बोला जाता है? ब्रेन ऑफ सेल, क्योंकि ये कंट्रोल करता है all the metabolic activities that are performed in a cell. एक सेल के अंदर जो भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज परफॉर्म होती हैं उन सभी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को सही से वो कंट्रोल करता है। कौन? न्यूक्लियस। तो इसीलिए उसे बोला ब्रेन ऑफ सेल। थर्ड है साइटोप्लाज्म। तो ये बाकी का जो बच गया यहाँ पर, यहाँ पर फ्लूइड प्रेजेंट होता है और इसे बोलते हैं हम साइटोप्लाज्म। तो यहाँ होती है ऑल मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, सभी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज कहाँ परफॉर्म की जाती हैं? वो साइटोप्लाज्म में परफॉर्म की जाती हैं। अच्छा, ये मेटाबॉलिक एक्टिविटीज कैसी? मेटाबॉलिक एक्टिविटीज जैसे कि रेस्पिरेशन, जैसे कि न्यूट्रिशन, जैसे कि एक्सक्रीशन, वेस्ट रिमूव करने की प्रोसेस को एक्सक्रीशन कहते हैं। इस तरह की जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज हैं ये सेल के अंदर होती हैं। तो कौन सी जगह होती हैं? साइटोप्लाज्म में होती हैं। तो साइटोप्लाज्म में सभी प्रकार की फंक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं। तो ये तीन हमारे होते हैं basic components of cell. Is it clear बेटा? तो अब डायग्राम में भी आप अच्छे से देखो इन्हें। तो ये है बेसिक पार्ट ऑफ सेल, यानी कि बेसिक कंपोनेंट्स ऑफ सेल। आपको बाहर दिख रही है सेल मेम्ब्रेन, यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो ये बाहर होगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, अंदर ये है न्यूक्लियस, ठीक है, और फिर ये जो है यहाँ पर ये सारा है साइटोप्लाज्म। अच्छा, एक टर्म और आती है एग्जाम में जिसे बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं, वो है प्रोटोप्लाज्म। क्या होता है प्रोटोप्लाज्म? में आप साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियस को प्रोटोप्लाज्म कहते हो। देखो इन दोनों को ऐसे प्लस करके इन्हें क्या बोला है? प्रोटोप्लाज्म, यानी कि साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियस क्या कहलाएगा? प्रोटोप्लाज्म। एक क्वेश्चन और जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये आपकी नॉलेज के लिए इंपॉर्टेंट है, न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है? न्यूक्लियस के अंदर होता है जेनेटिक मटेरियल। न्यूक्लियस के अंदर होता है जेनेटिक मटेरियल, और वो जेनेटिक मटेरियल होता है डीएनए। क्या होता है वो?
डीएनए। ठीक है, तो ये डीएनए कहाँ प्रेजेंट होता है? डीएनए हमारा जेनेटिक मटेरियल है जो न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है। And what is the full form of DNA? DNA की फुल फॉर्म क्या होगी? Deoxyribose nucleic acid. Deoxyribose nucleic acid is the full form of DNA. DNA हमारा जेनेटिक मटेरियल होता है। आपने ये सुना होगा कि हमारे जो भी कोई पर्सन है, जैसे आप हो, तो आपके अंदर जो डीएनए है 50% आपके फादर से आया है और 50% आपकी मदर से आया है। यानी कि आपके अंदर जो करेक्टर्स हैं वो कुछ आपके मदर से मतलब मैच करते हैं, सिमिलर हैं, और कुछ फादर से मैच करते हैं। क्योंकि जो बच्चों के अंदर जेनेटिक मटेरियल डीएनए आता है वो उनके पेरेंट्स से आता है। इस तरह से बहुत सारे करेक्टर्स होते हैं जो हमारे पेरेंट्स से हमारे अंदर आते हैं। इसी को ही हम बोलते हैं कि डीएनए इनहेरिट हुआ है, यानी कि पेरेंट्स से बच्चों के अंदर करेक्टर्स का जाना प्रोसेस कहलाता है इनहेरिटेंस। और वो किस वजह से जाते हैं, करेक्टर किसकी फॉर्म में जाते हैं? डीएनए। तो डीएनए के फॉर्म में जो पेरेंट्स से करेक्टर जाते हैं उनके बच्चों में, इसे हम इनहेरिटेंस बोलते हैं। और डीएनए प्रेजेंट किसके अंदर होता है? तो डीएनए जो हमारा जेनेटिक मटेरियल है वो न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है। न्यूक्लियस के ऊपर जो कवरिंग आपको दिख रही है यहाँ पे, इसे बोलते हैं हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। इसे क्या बोलेंगे हम? Nuclear membrane. अच्छा, अब बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है या नहीं है, उस बेस पर हम दो सेल्स पढ़ते हैं और वो बहुत इंपॉर्टेंट है। The number one is prokaryote cell and the number two is eukaryotic cell. Prokaryotic cell और यूकैरियोटिक सेल जो हमारे हैं वो किस बेस पर इन्हें अलग-अलग किया गया है कि well defined nuclear membrane nucleus के ऊपर है या नहीं है। वेल डिफाइंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जिनके पास होती है वो यूकैरियोटिक सेल होते हैं। इनके पास क्या होती है? वेल डिफाइंड, यानी कि सही से बनी हुई वेल डिफाइंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है इनके पास, तो वो यूकैरियोट हैं। और जिनके पास नहीं होती, not having well defined nuclear membrane, जिनके पास वेल डिफाइंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है वो सभी तो प्रोकैरियोटिक सेल है। और जिनके अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है न्यूक्लियस के ऊपर, वो होते हैं यूकैरियोटिक सेल।
और प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल एक ऐसा कंसेप्ट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो हम हमारे नेक्स्ट कंसेप्ट में डिटेल में जानेंगे। तब तक के लिए आप इस कंसेप्ट को अच्छे से समझिएगा, पढ़िएगा और नेक्स्ट कंसेप्ट के लिए हमारे साथ बने रहिए। चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और लाइक करें इस वीडियो को, और साथ में अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट के साथ। Thank you so much.